हेई गुड मॉर्निंग तो टेक्निकल परिवार में आपका स्वागत है दोस्तों क्या आप जानते हैं कि दिन के अंदर जो फोटो किलिक करते हैं वो अच्छे से विजिबल होती है क्यों क्योंकि सनलाइट इतनी ज्यादा होती है कि हमें अपने आखों से नॉर्मल आखों से सब कुछ दिखाई दे देता है तो कैमरा क्यों नहीं कैचर कर पाएगा लेकिन जब बात आती है नाइट की जब रात होती है ऐसे में अगर हम कोई फोटो किलिक करते हैं तो उस फोटो के फ्रेम में सिर्फ वोई चीजे दिखाई देती हैं जो हमें दिख रही है जहाँ पर light गिर रही होती है वोई चीजे अच्छे से camera के frame में दिखाई देती है और उसके बाद में वो photo click होकर आती है लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप night में जब photo खीचोगे तो दिन की तरह photo दिखेगी यानि कि जो अपनी आखो से अंदेरे के अंदर जो नहीं देख पा रहे हैं वो आपके ही mobile के camera से आप खीच कर देख पाओगे जैसे photo click करोगे उसके बाद में जो photo मिलेगी वो ऐसा लगेगी जैसे दिन में photo खीची गई हो और ऐसा लगेगा ही नहीं कि ये रात में night में photo click की गई है क्यों क्योंकि उसमें सब कुछ किलियर ली जो camera के सामने था वो सब कुछ दिख चाएगा चाहे कितना ही गहरा अंदेरा हो तो ये वीडियो एंट तक तो दिखने को बनता है इसलिए बोल रहा हूं guys वीडियो पसंद आए तो like जुरू करना और comment करना चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार वेट किस बास का कर लो तो चलिए वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपको mobile में चलना होगा आपके अंदेरे के अंदर दिन की तरह फोटो की सकते हैं अगर रात के अंदेरे में आपको कुछ नहीं दिखाई दे रहा अगर आप जरूर बताना हाँ वीडियो एंट तक जरूर देखना उसके बाद में हैं वेजिक कमेंट करके जरूर बताना तो चलिए सबसे पहले में कैमरा खोल लेता हूं अभी आप देख सकते हैं कि नाइट हो रही है पूरी तरीके से सब कुछ चारो और अंदेरा दिख रहा है लेक तो का सलका पूkum का ये ऊजाला है जो चांद की रोसनी से मिल रहा है तो मूझे फोटो कीछीं करनी हैं अबरमय repente इस पोटो को में नॉर्मल मोडा में फोट докумति करता हूं चैना नाइट मोडे में घून्प चछान मेरे से और तुम यहीं तो मैं जारू करना है तो मैं क्या कर अगर फोटो के लिए करने के कोशिज करता हूं तो कुछ साकिंट्स अपूल यहां पर लगानी पड़ेगी लेकिन फिर भी यहां पर देके कुछ खास रजल्ट नहीं आया पहले वाले से मोड से भी ज्यादा प्रती रजल्ट हमें यहां पर देखने को मिला है चलिए मैं और काफी सारे यहां पर मोड दिये गए हैं तो मैं यहां पर एक्सपर्ट में जाता हूं या फिर प्रो में जाता हूं तो जैसे मैं एक्सपर्ट में जाता हूं इसके बाद में 5 सेटिंग के बटन आते हैं हो सकता है आपके में ज्यादा मिल जाएं तो आपको इन में से कु एफ है उसको छेड़ कर फिक्स कर सकते हैं जैसे अपरचर में क्या होता है अगर आप अपरचर सबसे कम रखोगे तो पीछे की जो चीजे हैं वो सब कुछ दुंदली दुंदली दिखाईतेगी अगर आप अपरचर हाई रखते हैं जो सबसे पास की चीजे वो किलियर दिखे जाएंगी और जो पास की चीज है वो बलर दिखेगी अगर हम अपर्चर को जीरो कर देते हैं तो पीछे-पीछे की चीजे ऐसे दूंदली-दूंदली दिखने लग जाएंगी और पास की चीज क्लियर दिखेगी तो इसलिए मैं यहां पर पूरे सीन की फोटो लेना चाहता ह हूं जो भी यह सीन दिख रहा है अंदेरे के अंदर जो है उसको देखना चाहता हूं तो मैं क्या करूंगा अपर्चर सबसे हाई कर लूँगा ओके मैंने सबसे हाई कर लिया अपरचर अब आता है सबसे इंपोर्टेंट दो सेटिंग दो यह स्वेटिंग कुछी है सबसे सबसे हैं सटेर स्पीड सबसे अब को इस पर मैं 8 सेक्डेंट कर लेता हूं यह 10 तब आप हो तो ज्यादा निरह है 42 यह सोला कर सकते हैं लेकिन मैंgenर Beef ऑर 4 आई smallestht- problem यहां पर आई-ए सबसे और अभी देखिए इस ओ मैं मैक्सिमम्रक्ता अगर प्यॉर अंदेरा होता त 3200 ISO रखता लेकिन अभी इतना अंदेरा नहीं है तोड़ा बहुत इसका उजला है यानि चंदर्मा का इसलिए मैं ISO को 1000 कर लेता हूं यह 1100 कर लेता हूं चलिए मैं 1000 कर लेता हूं यहां पर देखे हमने सटर स्पीड 8 सेकंड रखी है इसका मतलब है कि जब आप फोटो किलिक करोगे तो 8 सेकंड तक प्रोसेसिंग होगी और इस प्रोसेसिंग के दोरान आपका फोन बिलकुल भी नहीं हिलना चाहिए जिस फ्रेम को कैप्चर कर रहा है उसी फ्रेम पर रहना जिस बिलकुल भी हिलना नहीं चाहिए इसलिए फोन को पहले ही कहीं एक जगह सेट कर ले या फिर आप ट्रोई फूट पर सेट कर दे उड़ जैसे बटन दबा देंगे उसके बाद में आपको फोन को खिलाना नहीं है बिलकुल भी तो चलिए मैं यहाँ पर पोटो क्लिक कर हूं कि अपक हां अब देखे गूँए आप आप ये फोटओ का रजल्ट काफी अच्छा दिख रहा ऐसा लगऄ जैसे दिन में फोटो कीची सीगी हो हूं अभी आपको ये तोड़ा नहीं दिख रहा क्यों नहीं तो एक जगए पकड़ावा था लेकिन फिर भी हलकी फुलकी तो मॉबाइल हेली गया था इसलिए ये थोड़ा बलरी बलरी दिख रही है लेकिन दिन की तरह ये फोटो दिख रही है ऐसा लग रहा है जैसे दिन में ये फोटो कीची गई हो लेकिन नॉर्मल मोड वाली वाचिनिका परने वादे अैं